ये देखिए कितना जालीदार dhokla हमने बिना बेसन के बनाया हुआ है।
Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ प्रतिभा। मेरे channel Kanpur kitchen and blog में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है।
फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे dhokla. अक्सर आप लोग घर में dhokla बनाते होंगे तो बेसन का इस्तेमाल तो ज़रूर करते होंगे, बट आज के इस ढोकले को हम बिना बेसन, बिना सूजी या बिना के आटे के बनाएँगे। बहुत ही लाजवाब dhokla बनेगा। आपने अगर इसे एक बार बना लिया तो दोबारा ज़रूर ट्राई करेंगे। तो चलिए देरी ना करते हुए फटाफट हम इस हेल्दी सी ढोकले की रेसिपी को शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। dhokla बनाने के लिए एक बाउल में हमने एक छोटी कटोरी चावल लिए हुए हैं। आप कोई भी चावल ले सकते हैं। उसी कटोरी से नाप के हम एक कप चना दाल डालेंगे, एक कप डालेंगे मूंग की दाल। तीनों ही चीज़ें बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हैं, तो ये dhokla जो बनेगा वो बेसन के ढोकले से कहीं ज़्यादा हेल्दी होगा। तो अब हम पानी डाल करके दालों को अच्छे से धो लेंगे। तो दाल चावल को अच्छे से वॉश कर लेना है। तो ये देखिए दो से तीन बार इसे अच्छे से धो लीजिएगा। यहाँ पर मैंने इसे दो बार अच्छे से वॉश कर लिया हुआ है। अब हम इसमें एक डेढ़ ग्लास पानी डाल देंगे और इसे सोक करने के लिए छोड़ देंगे। तो मैं इसे ओवरनाइट सोक करने के लिए छोड़ रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे पूरी रात भर भीगने दिया हुआ था। अब हमारे जो दाल चावल हैं वो अच्छे से भीग चुके हैं। अगर आपके पास कभी बेसन ना हो और dhokla खाने का मन हो इस लॉकडाउन में, तो आप इसी रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। बेसन के ढोकले से कहीं ज़्यादा ये dhokla टेस्टी बनता है। ये देखिए हमने इसका जो पानी है उसे निकाल दिया हुआ है। अब हम क्या करेंगे कि इसे हम ब्लेंडिंग जार में डाल के इसे हमें अच्छे से ब्लेंड करना है। तो एकदम अच्छे से पीस लीजिएगा। तो ये देखिए पूरी ही मेरे जो दाल चावल हैं इसमें आ गए हैं। तो एक ही बार में मैं पीस लूँगी। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो दो बार में थोड़ा-थोड़ा करके पीस सकते हैं। तो एकदम हमें इसका एकदम फाइन पेस्ट तैयार करना है। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सिर्फ दो से तीन चम्मच पानी डालकर ही पीसिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसे अच्छे से पीस लिया हुआ है। तो अब हमारा जो मिश्रण है उसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बैटर कुछ इस तरीके का होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। इसमें मैंने वन टेबल स्पून पानी और डाला हुआ है। थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे कलर के लिए फूड कलर डाल देंगे। तो देखिए मैंने लेमन फूड कलर डाला हुआ है। आधा नींबू का रस डाल देंगे। अगर आप हल्दी पाउडर डालेंगे तो आपके जो ढोकले का कलर है वो रेड रेड से हो जाता है। सो या तो आप इसे बिना कलर के बनाइएगा हेल्दी तरीके से, या आप चाहें तो थोड़ा सा फूड कलर डाल सकते हैं। तो अच्छे से इस तरह से कलर को मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट के लिए हम इसे इस तरह से ढक कर रेस्ट करने देंगे। तो पाँच मिनट हो गए हैं और एक बार हम इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से मिक्स करने के बाद इतने ढोकले में मैं आधा पैकेट इसमें eno डाल दूंगी। अगर आपके पास eno नहीं है तो आप इसमें बेकिंग soda डाल सकते हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें नमक भी डाला हुआ है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जब आप मिक्स करेंगे तो आप देखेंगे कि ये जो बैटर है बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाएगा। इसी फ्लफ़ीनेस से क्या होगा कि हमारा जो dhokla बनेगा बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी बनेगा, जालीदार बनेगा। यहाँ पर मैं जिसमें ये dhokla बनाने वाली हूँ उस बर्तन को हमने ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लिया हुआ है। तो इस तरह से हम ये पूरा मिश्रण इसमें डाल देंगे, हर हल्का सा टैप करेंगे। यहाँ पर एक कढ़ाई में हमने डेढ़ गिलास पानी गर्म होने के लिए रखा हुआ है। नींबू का छिलका डाल देंगे, इससे कढ़ाई काली नहीं होगी। और स्टैंड के ऊपर हम ये ढोकले का जो बर्तन है वो रख देंगे और ढक करके इसे हम पकाएँगे लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक। तो अभी दस मिनट हुए हैं, चेक कर लेते हैं। तो जो मैंने टूथपिक डाल के इसमें देखी तो अभी ये हल्की सी गीली आ रही है, तो थोड़ी देर मैं इसे और स्टीम करूँगी। तो ये देखिए इस तरह से ढक करके हम इसे पाँच मिनट और स्टीम कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे पाँच मिनट तक और स्टीम कर लिया हुआ है। फिर से मैंने इसमें डाल के देखा, अब हमारी जो स्टिक है वो एकदम क्लीन आ रही है, यानी कि जो हमारा dhokla है वो अच्छे से स्टीम हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसे इस टिन को बाहर निकाल लेंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। जब ये हल्का ठंडा हो जाएगा इसके बाद ही हम ढोकले को डिमोल्ड करेंगे। तो अब ये dhokla ठंडा हो गया है, तो एक हम नाइफ से इस तरह से पहले इसके किनारे को अलग कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरह से चाकू घुमा दी हुई है किनारे में। अब हम इसके ऊपर एक प्लेट रखेंगे और इसे इस तरह से पलट देंगे, हल्का सा थपथपाएंगे और आपका जो dhokla है वो बहुत ही ईजिली बाहर निकल आएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये एकदम जालीदार dhokla बन के तैयार है। मैं आपको इसे पास से दिखाती हूँ कि इसमें कितनी ज़्यादा जाली दिख रही है। बहुत ही ज़्यादा स्पंजी dhokla बनता है। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको इसे दबा के दिखा रही हूँ, ये कितने अच्छे से दब रहा है। तो ये देखिए, आप जब इसे दबाएंगे तो ये जैसे ही दब जाएगा फिर अपने ही शेप में आ जाएगा। तो यही पहचान है एकदम परफेक्ट जालीदार dhokla बनाने की। तो यहाँ पर हमने ये dhokla तैयार कर लिया हुआ है। तो अब हम इसे कट करके भी देख लेते हैं। तो इसे हम इस तरह से कट कर लेंगे। आप छोटे या बड़े जिस तरह के पीस में कट करना चाहें कट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर इस तरह से इसे मीडियम साइज़ के पीसेज में कट किया हुआ है। इसके दबने से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये dhokla कितना जालीदार बना है। तो ये देखिए, अब हम इसे इस तरह से भी कट कर लेंगे। इसके बाद हम अब इसके लिए तैयार करेंगे एक तड़का। तो ये देखिए, मैं आपको एक पीस दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छे से ये दब रहा है। बहुत ही स्पॉन्जी dhokla बना हुआ है। मैंने भी इस ढोकले को फर्स्ट टाइम ट्राई किया है, बट रिजल्ट बहुत ही ऑसम है। आप भी इस ढोकले की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत ही हेल्दी होता है क्योंकि हमने इसे सिर्फ दाल चावल से बनाया है।
अब एक तड़का पैन में हम एक बड़ा चम्मच तेल डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा, एक चम्मच राई डाल देंगे। एक छोटा चम्मच राई डाला हुआ है, तीन हरी मिर्च को बीच से स्लिट कर लिया हुआ है। करी पत्ता डाल देंगे और थोड़ी सी डाल देंगे हींग फ्लेवर के लिए। और इन सारी चीज़ों को हल्का सा भून लेंगे तो राई को अच्छे से तड़क जाने दीजिएगा। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पर मैंने एक छोटा सा ग्लास है, उस भर के पानी डाला हुआ है क्योंकि मुझे dhokla थोड़ा सा जूसी पसंद है। अब हम इसमें चार से पाँच चम्मच चीनी डाल देंगे और इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे आधा नींबू का रस, जिससे कि इसमें जो खट्टा मीठा टेस्ट आता है ना, वो ढोकले में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। मुझे ये जूसी जूसी सा dhokla बहुत पसंद है। तो ये देखिए, बस इसमें अच्छे से बॉयल आने देना है, यानी कि चीनी अच्छे से घुल जानी चाहिए। ये हमारा तड़का तैयार है। गैस बंद कर दी हुई है। अब हम इस तड़के को ढोकले के ऊपर डाल देंगे। तो ये देखिए, इस तरह से पहले कट कर लीजिएगा, इसके बाद इसमें ये तड़का डालिएगा। इससे क्या होता है कि जो जूस होता है, सिरप होता है, वो dhokla अच्छे से एब्जॉर्ब करता है और आपका बहुत ही रसीला dhokla बनता है, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा एकदम जूसी तड़के वाला बिना बेसन का dhokla बनके तैयार है। आई होप कि रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।